नमस्ते दोस्तों आज हम लैसुन का अचार बनाएंगे जो साल बार इस्टोर करके रख सकते बहुत टेस्टी लगता है और बहुत हेलदी अचार बनता है उसके लिए सबसे पहले लैसुन ले लेना है थोड़ा सा बड़े साइज के लैसुन लेना है तभी अच्छे से और छीलते बनता है क्योंकि छीलना बड़ा मुश्किल काम है लैसुन छीलना ही सबसे बड़ा काम होता है अचार बनाना तो आसान होता है सबसे पहले इसको फोड़ लेना है इसको साफ कर लेना है खराब लासुन हटा देना है छीलना बहुत बड़ा टास्क होता है और इस स कि खीलना इतना आसान नहीं है। लेकिन थोड़ा साथ सांदी हो जाती है। देखिए हमने लैसन को छील लिया आँ धूप में डाल दिया था। तो अच्छे से सूक चुका है। फानी सुखाना बहुत जरूरी रहता है। अब मसाले भून लेना है। मेथी ले लिया है। काली अब इसको भी निकाल लेना है बस एक-एक मिनट के लिए भून लेना है बहुत ज्यादा नहीं भूनना इनको अब कलाउंजी को भी भून लेना है अब इसको भी निकाल लेना है अब जीरा ले लिया है थोड़ी सी अजवाइन ले लेना है हल्का सा इसको भी भून लेना है अब इसको भी निकाल लेना है इसी मिक्स कर देना है अब सरसो ले लिया है राई भी कहते हैं इसको कहीं कहीं सरसो थोड़ा बड़ा होता राई थोड़ी छोटी होती है अब इसको भी हल्का सा ही भूनना है क्योंकि कडाही गरम रहती है अब इसको भी निकाल लेना है अब सारे मसाले ठंडे कर लेना तब पीसना है सारे मिक्स कर लेना एक में सौप बचा लेना है थोड़ी सी यह अचार बहुत ज़्याद़ टेश्टी बनता है और बनाने बहुत ही आसान है बस लैसुन छीलने में पीस सकते हैं और ठंडी में लैसन तो बहुत ज़्यादा करता है ऐसे भी फैदा करता है देखिए इस तरह से पीस लेना है दरदरा ही पीसना है तब ही अचार में टेश्ट आता है आप लोग यह अचार आडर कर सकते घर बठे आचार मिल जाएगा बिल्कुल देशी तरीके से अचार बनाते हैं और देशी मसालों से बनाते हैं घर में इसी तरह से सारे मसाले पीसते हैं और सरसो का तेल भी घरी का रहता है इसलिए अचार बहुत टेश्टी बनता है अब खटाई ले लिए आम की सूखी खटाई है और काला नमा का लाह सुना इसको भी पीस लेना है काम आती है कि अब इसको मिन अपिसा sodium डालने से बहुत जल्दी पिश जाता है और काला नमक की और अच्छा लगता है ये ख़ड़ और नमक है इसको लाते हैं दोखे धूप में सुखा लेते हैं और एक डिबमें भर के रख लेते हैं किशा वाला नमकrier इतना अच्छा नहीं रहता है इसलिए ख़ड़ा लाएं जब भी काला नमक लाएं तो खड़ा लाएं उसको धो के सुखा लिजिए फिर पीच यूद है एक दिन पहले का ला सब्यां रहां है उसमें हल्दी और नमक लागाके रग दिया था थोड़ा से तेल लगा के नहीं तो एक साथ में छिल पा बहुत जरूरी रहता चार में, और वही मसाला डाल देना है, तीन बड़े चमज डाल दिया है, अब दो बड़े चमज नमक डाल देना है, टेस्ट कर लेना अगर कम लगे तो, और लहसुन खटाई और नमक डाल दिया काला वाला, जो पीस की रखा था, अब सरसो का तेल डाल या घर का बना सुध तेल है, सरसो घरी में खरीत के पिरवाते हैं, बहुत सुध तरीके साचार बनाते हैं, आप लोग अडर कर सकते हैं, देखिए आप अच्छे से mix कर देना है, mix करके इसको धूप में सुखा देना है, कपड़ा बान के रख देना है साथ-ाठ दिन, तो तेस्ट याचार लगता जैसे घर में बनाते हैं वैसे याचार बनता है देखिए कितना बड़ी आचार लग रहा है आप नहों को मेरी वीडियो पसंद आयों तो लाइक कीजिएगा और सेर कीजिएगा एक बार जरूर ट्राइक कीजिएगा आपको अपना की